हेलो दोस्तों आप समों का OPS Study Solution में श्वागत है तो दोस्तों आज मैं December सेशन के लिए दोस्तों भी भी आई जो है Subjective Question, Non-Objective Question लेक्या है हूँ बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट विडियो होने वाली है दोस्तों बहुत सारे स्टूडेंट यह रिक्वेस्ट कर रहे देगी सर सब्जेक्टिव कोईशन का विडियो बनाए तो दोस्तों आज मैं Class 12 का सब्जेक्टिव कोईशन का विडियो बनाने वाला हूं वैसे लाने वाला हूं अब डेली मैं सब्जेक्टिव कोईशन में लाने वाला। अब्जेक्टिव कोईशन मैंने भूत करवा दिये हैं आफ लोगों मिलेुवगे तो wiel 안에 ओ मैं विडियो में सब्जेक्टिव कोईशन मतावना मिलों तो चलि दी दोस्तों विडियो की सुरू एक्टिव है पहला मैंने दूस्तों इल्लेक्ट्रिक चाल एंड्फील्ड से जो है कोशन स्लेक्ट किया है दोस्तों क्या है कि आपके एक्जाम में वी वूस के 12 एकजाम में दोस्तों और यह हमारा physics का है physics का question है ठीक है दोस्तों तो हमारा यह इस तरह से question पूछे जाएंगे जो भी मैं question बताऊंगा पूरा important और भीविया है दोस्तों आपके exam में direct जो है यहीं से question पूछे जाने की शंभाबना है तो अपना जो भी question मैं बता रहा हूं वह अपना दोस्तों question आप घर पर बार बार रिवाइज करिएगा यहां पर देख सकते हैं दोस्तों हमारा पहला जो question है an electric dipole is held in a uniform electric field ठीक है दोस्तों पहला जो question है using suitable diagram so that does not undergo any translatory motion and यहां पर दूसरा question है दोस्तों यहां पर drive an expression for the torque acting on it and specify its direction ठीक है दोस्तों यह हमारा question है यहां पर देख सकते हैं तो चलिए मैं थोड़ा सा बढ़ा कर देता हूं चलिए इस तरह से हमारा यह question है तो यह हमारा answer है दोस्तों answer के शाहत है आपको कहीं भी कोई प्रेशानी नहीं होने वाली है तो इसका यह answer हो जाएगा ठीक है अब यह हमारा दूसरा number question यह है दोस्तों यहां पर देख सकते हैं यह 5 MF capacitor is charged by a 100 volt supply ठीक है दोस्तों इस तरह से हमारे यह numerical question भी आप लोगो physics में पूछे जाते हैं तो अपना यह पढ़ लिजेगा त्यार कर लिजेगा सारे solution इसके बाद यहां पर दूसरा question है तीसरा आजी तीसरा हमारा यहां से start है ठीक है दोस्तों यहां पर देख सकते है है तीसरा यहां पर हमारा start है और इस तरह से चलिए और यहां पर आप लोग देख सकते हैं दोस्तों बहुत important question है जितने मैंने सेलेक्ट किये है यहां पर देख सकते हैं दोस्तों शूपर पोजीशन principle for the electro a static force on a charge due to a number of charge ठीक है इसका यह हमारा answer है निचाज यह दोस्तों of fundamental force between charge particle which basic law does यहां पर देख सकते हैं govern this force compare these aspects with a fundamental force between nucleus तो यह हमारे इस्तरे हो जाएंगे दोस्तों यहां पर और यह हमारे छठा number question इस्तरे हो जाएंगे साथ हो फिर हमारा यहां से पूचा जा रहा है दोस्तों what is electric flux बहुत ही महतपूर्ण है दोस्तों electric flux को हम लोग जैसे की पता होगा फाई से किया करते हैं दिनोट करते हैं फाइस का शिम्बॉल होता है हमारे युणीट ही हो गया देख सकते हैं दोस्तों यहां पर शक्रोंदीश रोब्लों कि नूट मीटेर स्क्वेर Kerryह जान ठीक है नूट मीटों इस तरह से भॉष्ख लउए झाल फिक दोस्तो यह दूस्ते को सिर था कि मिल गया और इसे तरह दोस्तों यहां पर देख सकते अगला स्क्राइब इसे नमारा युजिंग बोड़िश कम श्रसी मैं न二 यहां पर देख सकते हैं यहां से सब्सक्राइब दोस्तों ठिक है यहां से यह question start है और यहां पर है यहां फिर यहां पर है ठीक है दोस्तों अगर आपको कोई problem हो रही है तो आप मुझे ज्यादा असानी होने वाली आपके पेपर में एक चार्ज क्यू इस प्लेस्ट एड़ सेंटर ओफ लाइन ज्वाइनिंग टू एकवल चार्ज क्यू सो दैट दो सिस्टम ओफ थरी चार्ज विल वी इन उनिफॉर्म इफ क्यू इस एकवल तो माइनस क्यू फोर दोस्तों यहा जो आपका एक जाम जो है थोड़ा सा टाइट होगा लगता है कि इस तरह से देख सकते हैं दोस्तों हमारा कोईशन है और यहां पर यह देख सकते हैं यह कोईशन बहुत ही ज्यादा इंपोर्टेंट यह मैं आपको टिक कर देता हूं ड्राइब एन एक्सपेशन फोर द एलेक्ट्रिक इंटेंसीटी द्यू टू अनुफ यूनिफॉर्म चार्ज सेल एट पॉइंट इंसाइड दसेल एंड और साइड दसेल ठीक है दोस्तों हमारा यह कोईशन है दोस्तों ब यहां पर देख सकते हैं इस तरह से हमारा यह कोईशन है अब यहां पर देख सकते हैं दोस्तों यह हमारा कोईशन है ठीक है यूजिंग दो गौस्ट्योरम ड्राइव एन एक्सपेश्चन यहां पर देख सकते हैं यह फिर यहां से है इसके बाद यहां से दोस्तों ऊपर मे अब लेबल होगा बहुत सारे स्टूडेंट को मैंने अब लेबल करवाया है अब देख सकते हैं दोस्तों 15 का राइड डाउन यूनिट एंड डाइमेंशन और परमेबिलीटी और फिरिया स्पेस इस तरह से हमारी यह कुश्यन है अब यहां पर दोस्तों यहां से देख सकते ह हमारा इलेक्ट्रो पोटेंशियल एंड कैपेसिटेंस का जो हमारा आ गया टॉपिक हमारा एलेक्ट्रो पोट एलेक्ट्रो पोट एलेक्ट्रो एलेक्ट्रो स्टैटिक पोटेंशियल एंड कैपेसिटेंस ठीक है दोस्तों एलेक्ट्रो स्टैटिक पोटेंशियल एंड कैप यह हमारा चेप्टर यह तो इस तरह से हमारे क्वेश्चन है यहां से आज दोस्तों मैं आपको इंपोर्टेंट क्वेशन यहां पर देख सकते हैं दोस्तों दीफाइन दर्म यहां पर ट्रॉलैक्त टाइपोल अट फार ओट लांग ओनधन इकलेटरल नाइं धे दोस्तों इस तरह से हमारे यह हमारा कुश्चन है और यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों हमारा वाट आर दर डिफरेंस बीट्विन कंड़क्टर एंड डा इलेक्ट्रिक स्टीक है दोस्तों बहुत इंपोर्टेंट है तुमारे एंसर पॉइंट कंड़क्टर है राज नंबर फ्री एलेक्ट्रोन वहीं डिफाइनल डायलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ एंड रिलेटीव पर मिल्मिटें थिक है दोस्तों यहां पर हमारे कbench कटम होग्या द electromagnet इसमें एतना ही रखा है इतना ही कॉईशन मैंने जो चूज किया है और दोस्तों एक बात बताना और दोस्तों आप लोगो अगर इसकी पीडिया फाइल चाहिए तो मैं आपको दोस्तों अपनों को थोड़ा सा इसमें चार्ज पे करना पड़ेगा दोस्तों 59 रुपीज का जो आपको मिंबर से जॉइन करना पड़ेगा ओल्ली 59 रुपीज का चैनल के सब्सक्राइब बटन के बगल में आपनों को जॉइन का ब्लू कलर का बटन दिख रहा है वहां से आप जॉइन कर सकते हैं बहुत सारे स्टूडेंट दोस्तों 400-500 स्टूडेंट जूड चुके हैं और वह अपना लाब उठा रहे हैं अगर आपको चाहिए पेडिया फाइल आ उसके बाद आपको सारे पीडिया फाइल जितने भी इंपोर्टेंट कोईश्यन है सवाव लेवल करवा दिये जाएंगे ठीक है दोस्तों तो वैसे दोस्तों आप फिरी में दोस्तों वीडियो देखके भी तयारी कर सकते हैं मैं रेगलरली वीडियो भी बनाने वाला हूं स्टूटेंट जिनकी इच्छा नहीं है तो क्यों बात नहीं है दोस्तों आप वीडियो को वाच करके भी अपनी तयारी अच्छी कर सकते हैं चैनल के साथ लगातार वने रही है मैं लगातार अभी ज Caribbean question मैं ला रहा हूं और आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी सारे लिंक दे दिये जाएंगे वहाँ से भी आप एक्जाम की प्रिवियस है और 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 भी बहुत सारे मोडल पेपर सबके शोलूशन है तो उनके वीडियो वाच करके आप अपने एक्जाम की तयारी कर सकते हैं ठीक है दोस्तों तो आज अकर तो आप लोगो काफी साथ यह वीडियो पसंद आई होगी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक से जरूर कर लिजेगा अगर आप हमारे चैनल कभी तक नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिजेगा तो चले दोस्तों आज की वीडियो के साथ तब तक के लिए धने वाट टैंक्यू